फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे relay से रिलेटेड कुछ प्रैक्टिकल interview क्वेश्चंस के बारे में। आज मैं आपको relay से रिलेटेड कुछ ऐसे प्रैक्टिकल interview क्वेश्चंस के आंसर बताऊंगा जो नॉर्मली इंटरव्यूज़ में पूछे जाते हैं, और ये सारे ऐसे सवाल हैं जो नॉर्मल रनिंग वर्किंग में भी आपको पता होने चाहिए। जैसे relay की सेटिंग से रिलेटेड जो सवाल होते हैं या CT ratio से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं, इस तरीके की चीज़ें आपको नॉर्मली भी पता होनी चाहिए। पर ये सारे relay से रिलेटेड ऐसे प्रैक्टिकल टॉपिक्स भी हैं जो interview में आपसे ज़रूर पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला सवाल जो नॉर्मली लोगों को कंफ्यूजन रहता है और interview में ये पूछा भी जाता है कि relay और Circuit Breaker में बेसिक डिफरेंस क्या है। बहुत सारे लोगों को यही कंफ्यूजन रहता है कि relay सर्किट को ट्रिप कर रहा है या Circuit Breaker Circuit Breaker को ट्रिप कर रहा है। तो देखिए, relay एक मॉनिटरिंग डिवाइस है, relay एक सेंसिंग डिवाइस है। Relay का काम होता है आपके इलेक्ट्रिकल पैरामीटर्स की मॉनिटरिंग करना और कोई भी एबनॉर्मलिटी को सेंस करना। Relay खुद किसी भी सर्किट को ट्रिप नहीं करता, relay खुद किसी भी ब्रेकर को आइसोलेट नहीं करता, ऑपरेट नहीं करता। Relay सिर्फ इलेक्ट्रिकल पैरामीटर्स की मॉनिटरिंग करता है और किसी भी एबनॉर्मलिटी को सेंस करके Circuit Breaker को कमांड भेजता है, Circuit Breaker को सिग्नल सेंड करता है। अब बात आती है Circuit Breaker की। तो देखिए, Circuit Breaker एक आइसोलेटिंग डिवाइस है। Circuit Breaker का काम होता है सर्किट को मेक करना और सर्किट को ब्रेक कर देना। पर Circuit Breaker किसी इलेक्ट्रिकल पैरामीटर की मॉनिटरिंग नहीं करता, Circuit Breaker किसी एबनॉर्मलिटी को सेंस नहीं करता। Circuit Breaker तो सिर्फ वेट करता है कि जब भी कोई एबनॉर्मलिटी होगी और relay से सिग्नल आएगा तो वो सर्किट को ब्रेक कर देगा, Circuit Breaker के जो कॉन्टैक्ट्स है उनको आइसोलेट कर देगा, जिसके वजह से सप्लाई आगे जाना बंद हो जाएगा। तो ये डिफरेंस आपके माइंड में हमेशा पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए कि relay का काम होता है एबनॉर्मलिटी को सेंस करना और Circuit Breaker को सिग्नल सेंड करना। Circuit Breaker का काम होता है सर्किट को मेक करना या सर्किट को ब्रेक करना, पर Circuit Breaker किसी एबनॉर्मलिटी को सेंस नहीं करता। इसलिए relay और Circuit Breaker इन दोनों की जो वर्किंग है ये हैंड टू हैंड मूव करती है। दोनों का ही काम एक दूसरे से लिंक है, एक दूसरे से रिलेटेड है, इसीलिए भी अक्सर इन दोनों के वर्किंग में कंफ्यूजन होता है। तो ये चीज़ आज के बाद आप पूरी तरीके से क्लियर रखिएगा। दूसरा सवाल दोस्तों अक्सर ये आता है कि CT operated relay क्या होता है और CT operated relay की सेटिंग हम कैसे करते हैं, कैसे डिसाइड करते हैं कि CT operated relay की सेटिंग आप कितने पे रखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले CT operated relay में आपको ये पता होना चाहिए कि सीटी का एक्चुअल में काम क्या होता है। सीटी का मतलब होता है करंट ट्रांसफार्मर, जिसका बेसिक काम ये होता है कि हाई मैग्नीट्यूड ऑफ करंट को वो इस लेवल तक स्टेप डाउन करेगा कि आपका relay उसकी ईजिली मॉनिटरिंग कर पाए और relay आपके सर्किट को ईजिली प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर पाए। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, उससे आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएगी। देखिए, नॉर्मली जो CT operated relay होते हैं ये उन मोटर्स में यूज़ करे जाते हैं जिनका फुल लोड जो करंट है ये 200 एम्पियर या नॉर्मली 200 एम्पियर से ज़्यादा होता है। 200 एम्पियर से कम रेटिंग की जो मोटर्स होती है उनमें भी आप CT operated relay use कर सकते हैं, पर नॉर्मली जो कम करंट रेटिंग की जो मोटर्स आती है उसके लिए कन्वेंशनल रिलेस अवेलेबल होते हैं। पर जो हाई एम्पियर्स की मोटर होती है जिनका फुल लोड करंट 200 एम्पियर या इससे ज़्यादा होता है, इस रेंज के relay नॉर्मली अवेलेबल नहीं होते, इसलिए हाई करंट एप्लीकेशंस में हम लोग कॉमनली CT operated relay का ही यूज़ करते हैं। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं जिससे आप ये समझ पाएंगे कि इसकी सेटिंग एक्चुअल में की कैसे जाती है। मान लीजिए हमारे पास एक मोटर है जिसका फुल लोड करंट है 400 एम्पियर। अब आपके पास जो CT operated relay है उसका CT ratio है 500 बाय 5। जब भी आपको कोई CT operated relay मिलेगा तो सबसे पहली चीज़ जो आपको देखनी चाहिए, ऑब्जर्व करनी चाहिए, वो ये है कि उसके सीटी का रेशियो कितना है। तो हमारे इस पर्टिकुलर केस में जो CT ratio हमें मिला है वो 500 बाय 5 का मिला है। अब इसका मतलब क्या है आप वो समझिए। अगर कोई CT operated relay जिसका CT ratio 500 बाय 5 है तो इसका मतलब ये होगा कि जब भी लाइन करंट 500 एम्पियर फ्लो करेगा तो आपका सीटी आउटपुट 5 एम्पियर का होगा, और जब भी आपका जो लाइन करंट है वो 100 एम्पियर फ्लो करेगा तो उसका जो सीटी आउटपुट है वो 1 एम्पियर का होगा। ये सिग्निफिकेंस होता है CT ratio का कि 500 बाय 5 का अगर सीटी है तो 500 एम्पियर का अगर लाइन करंट आपके सिस्टम में फ्लो हो रहा है तो सीटी का जो आउटपुट, जो इक्विवेलेंट आउटपुट आपको मिलेगा वो 5 एम्पियर का मिलेगा। अब हमारे मोटर का जो फुल लोड करंट है वो है 400 एम्पियर, तो हमें इस relay की सेटिंग इस हिसाब से करनी है कि 400 एम्पियर से ज़्यादा का करंट अगर फ्लो होता है तो सर्किट ट्रिप होना चाहिए। तो हमारे मोटर का जो फुल लोड करंट है 400 एम्पियर, उसका इक्विवेलेंट हो जाएगा 4 एम्पियर। तो आप relay में जो सेटिंग करेंगे वो 4 एम्पियर पे करेंगे। तो जब भी आपका लाइन करंट 400 एम्पियर से ऊपर जाएगा, और क्योंकि 400 ampere is equivalent to 4 ampere है इस केस में, तो relay इसे एबनॉर्मल मानेगा और आपके सर्किट को ट्रिप कर देगा। तो इस तरीके से जो CT operated relay होता है वो वर्क करता है। CT ratio का जो सिग्निफिकेंस है वो ये होता है, इस तरीके से उसको कैलकुलेट करके CT operated relay की सेटिंग की जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इंडस्ट्रीज़ में जाएंगे तो आपको खुद ये प्रैक्टिकली करना पड़ेगा, इसलिए सेटिंग कैसे करते हैं ये आपको पूरी तरीके से क्लियर होना चाहिए। तीसरा सवाल दोस्तों अक्सर ये पूछा जाता है कि कितने टाइप के relay एक इंडस्ट्रीज में यूज़ किए जाते हैं। तो देखिए ये एक कॉमन Question है, बहुत टाइप के रिलेस होते हैं जो अलग-अलग टाइप की इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किए जाते हैं। मैं आपको कुछ कॉमन रिलेस के नाम बताता हूँ, अगर आपसे कोई पूछता है तो आप ये रिलेस के नाम उन्हें बता सकते हैं। देखिए सबसे कॉमन टाइप का relay जो हर जगह यूज़ होता है वो तो है ओवर करंट relay. इसके बाद बुकोज relay होता है जो ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। ट्रिप सर्किट सुपरविजन relay होता है, एंटी पंपिंग relay होता है। कुछ वक्त पहले ही हमने Circuit Breaker में एंटी पंपिंग relay के बारे में देखा था।
अर्थ फॉल्ट Relay होता है। इसके अलावा अगर आप पावर प्लांट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पे डिफरेंशियल प्रोटेक्शन Relay भी आपको देखने को मिलेंगे, जो जनरली ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन और जनरेटर प्रोटेक्शन में यूज़ किए जाते हैं। रिवर्स पावर Relay आपको देखने को मिलेगा, वेक्टर सर्ज Relay आपको देखने को मिलेगा, Circuit Breaker के केस में डीसी फेल Relay भी आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके के अलग-अलग टाइप के रिलेस होते हैं जो हर इंडस्ट्रीज अपने एप्लीकेशन के रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज़ करती है। तो ये कुछ कॉमन Relay के नाम आप याद रखिएगा। अगर कोई भी आपसे ये पूछता है कि प्रैक्टिकली इंडस्ट्रीज में कौन-कौन से टाइप के Relay यूज़ किए जाते हैं, तो ये नाम आप उन्हें बता सकते हैं। एक सवाल दोस्तों और है जो अक्सर interview में पूछा जाता है, वो ये है कि Relay की सेटिंग कितने पर रखें, ये कैसे डिसाइड होता है डीओएल के केस में और star Delta Starter के केस में। नॉर्मली ये दो टाइप के स्टार्टर्स इंडस्ट्रीज में यूज़ होते हैं। तो जो डीओएल स्टार्टिंग है, डीओएल स्टार्टिंग का तो वही सिंपल फंडा है कि आपके मोटर का जितना फुल लोड करंट है उसके 80% पर आपको Relay की सेटिंग रखनी चाहिए। जैसे अगर आपके मोटर का फुल लोड करंट 10 एम्पियर है तो 10 एम्पियर का 80% कितना होता है सिंपल आप वो निकाल लीजिए और उतने एम्पियर पर आपकी Relay की सेटिंग रख लीजिए। 80% स्टैंडर्ड माना जाता है, आप फुल लोड पर भी Relay की सेटिंग रख सकते हैं, लेकिन 80% पर अगर आप Relay की सेटिंग रखते हैं तो ये मोटर के लिए भी काफ़ी सेफ होता है। इससे मोटर में ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम या मोटर जलने जैसी सिचुएशन आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। अब दोस्तों बात आती है star Delta Starter के केस में। तो देखिए star Delta Starter में तो कॉन्टैक्टर का सिलेक्शन कैसे किया जाता है ये भी एक अपने आप में अच्छा सवाल है, जिसका वीडियो मैंने बनाया है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा। वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए। पर अभी हम Relay से रिलेटेड बात कर रहे हैं, तो star Delta Starter में अगर कोई आपसे पूछे कि आप Relay की सेटिंग कितने पर रखेंगे, तो आप ना ही उसकी सेटिंग फुल लोड पर रख सकते हैं, ना ही आप उसकी सेटिंग 80% ऑफ फुल लोड पर रख सकते हैं। बेसिकली आपको 58% ऑफ फुल लोड पर Relay की सेटिंग रखनी चाहिए। अब सवाल यह आएगा कि ये 58% कहाँ से आ गया? तो देखिए star Delta Starter में जब नॉर्मल रनिंग कंडीशन होती है तब आपकी मोटर डेल्टा कॉन्फ़िगरेशन में रन होती है। डेल्टा कॉन्फ़िगरेशन की अगर आप इक्वेशन देखेंगे तो वो I L equals to root three I P H होता है। इसका मतलब ये है कि आपका जो लाइन करंट है वो line current root three times of phase current होता है। अब इस इक्वेशन से अगर आप फेज करंट निकालेंगे तो phase current one upon root three times of line current होगा, और ये जो वन अपॉन रूट थ्री है इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे परसेंटेज के फॉर्म में तो ये 57.7 आता है। तो इसको नॉर्मली हम लोग 58% बोलते हैं। तो जब भी आपको star Delta Starter के केस में Relay की सेटिंग करनी पड़ेगी तो आप सबसे पहले ये देखेंगे कि मोटर का फुल लोड करंट कितना है, उसका 58% कितना होता है ये आप कैलकुलेट करेंगे और उतने एम्पियर पे आप अपने Relay की सेटिंग कर देंगे। तो star Delta Starter के केस में बहुत ज़रूरी है। तो star Delta Starter के केस में नॉर्मली ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि Relay की सेटिंग एक्चुअल में कितने परसेंट पर करनी चाहिए।
तो दोस्तों ये कुछ इंटरव्यूज़ क्वेश्चंस थे जो प्रैक्टिकली इंडस्ट्रीज़ में हम लोग प्रॉपरली इसको यूज़ करते हैं, रेगुलर वर्किंग में ये चीज़ें शामिल होती है। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। गुड बाय।